दोस्तों, आप लोगों को बताते चलो कि चीन का जो राष्ट्रपति है शी जिनपिंग, वो अभी सऊदी अरब के दौरा पे आए हुए हैं और ये आगे आगे घोड़ा चल रहा है। पीछे से जो ये गाड़ी है काली काली वाली गाड़ी, इसमें चीन का जो सदर है वो बैठे हुए हैं। आप लोग देख भी रहे होंगे, उसमें सऊदी अरब का झंडा लगा हुआ है और चीन का भी झंडा लगा हुआ है। ये देखिए इधर से प्रोटोकॉल के लिए उसके साथ में जो है वो उतरे हैं। अब ये गेट खोल रहा है, यहाँ से उतरेंगे अभी। ये देखिए शी जिनपिंग, ये सामने मोहम्मद बिन सलमान अपना हाथ बढ़ाते हुए उनसे मुसाफा कर रहे हैं। मोहम्मद बिन सलमान खुद आए हुए थे उनका स्वागत के लिए। आप जो ये वीडियो देख रहे हैं ना, ये शाही महल है, यहीं पे मोहम्मद बिन सलमान रहते हैं, ठीक है ना। ज़ोरदार स्वागत कर रहे हैं वो अप, आ, अपने सऊदी के तरफ से। और अभी जो है ना क्राउन प्रिंस है ये मोहम्मद बिन सलमान, मान के चलिए सऊदी अरब यही चलाते हैं अभी, ठीक है ना। खड़े हुए हैं और इस वक्त उसको सलामी पेश करेंगे।
النشيد الوطني لجمهورية الصين الشعبية. السلام الملكي السعودي. سلام. خذ.
ये जो आप लोग देख रहे होंगे मोहम्मद बिन सलमान के साथ में चीन का सदर खड़ा है और इसको सलामी पेश किया जा रहा है सऊदी फ़ौजी की तरफ से। यहाँ बहुत बड़ा डील होने वाला है सऊदी अरब और चाइना के बीच में, बहुत बड़ा डील होने वाला है। खबर निकल के आ रही है कि 19 बिलियन डॉलर का आ, कुछ टाइप होने वाला है, यानी यहाँ पे बिजनेस के सिलसिले में बहुत बड़ा एग्रीमेंट होने जा रहा है। वैसे भी ये जो है ना चीन का सदर का ये पहला दौरा कोरोना आने के बाद विदेशी दौरा है ये। चाइना भी यहाँ नहीं आते थे पहले सऊदी अरब में, इसको पता था कि सऊदी अरब का जो दोस्ती है ये ज़्यादा मात्रा में अमेरिका की तरफ है, लेकिन ये मोहम्मद बिन सलमान जो है ना ये तेल से निकल करके जो है और भी चीज़ में सऊदी को बहुत आगे लेके निकलना चाह रहा है ये, यानी बिजनेस के सिलसिले में हर एक चीज़ में। मोहम्मद बिन सलमान बहुत अच्छा काम कर रहे हैं सऊदी अरब के लिए इस वक्त। आगे आने वाली नस्लें के बारे में सोच रहे हैं ये, अभी से 20 साल 30 साल के बाद सऊदी अरब कैसे चलेगा उसके बारे में अभी से ये माइंड लेके चल रहा है। बहुत बड़ा माइंडेड आदमी है ये। ये मोहम्मद बिन सलमान तो 500 बिलियन डॉलर खर्च करके ये तो नियोम सिटी के नाम से बहुत नया सिटी भी बसा रहा है ना, ये तो सभी को पता है। ये प्रदूषण फ्री होगा, वहाँ पे जो गाड़ियाँ चलेंगी उसमें तो कोई ड्राइवर भी नहीं होगा, आदमी बैठ के चलाएंगे नहीं, टोटल ऑटोमेटिक होगा। पेट्रोल वगैरह की गाड़ी भी नहीं चलेगी वहाँ पे। कार्बन डाइऑक्साइड पता नहीं क्या नाम हो जा, बोला जाता होता, कार्बन डाइऑक्साइड वो बोला जाता है वहाँ पे, बिल्कुल प्रदूषण फ्री होगा। तो चलिए दोस्तों आप लोग देखे हैं ये शाही महल भी देखें आप लोग। चलिए मिलते हैं फिर कहीं।